हेलो दोस्तों, welcome back to the new video. और ये वीडियो रहने वाला है मेरे दिल के काफ़ी करीब, यानी कि ये मेमोरीज़ है मेरी आज से कुछ चार पाँच साल पहले की, जब मैंने मेरा LD college of engineering में इंडक्शन प्रोग्राम अटेंड किया था। तो मैं आज मेरे फ़ोटोज़ गूगल फोटोज़ में देख रहा था तो मेरे सामने ये सारे पिक्चर्स आए, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूँ कि किस तरह से आज से चार पाँच साल पहले एलडी में इंडक्शन प्रोग्राम का पूरा फ्लो था। तो ये आप सबसे पहले आपके स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो कि ये फोटो है सबसे photo number photo number first की, जिसके अंदर यहाँ पे एनएक्सी का रूम नंबर है 2001 सेकंड फ्लोर। सबसे बड़ा एनएक्सी के अंदर रूम है कि जिसके अंदर हमारा Orientation Program था। यहाँ पे लिखा था वेलकम फ्रेशर्स, एक बड़ी सी स्क्रीन लगा थी कि जिसके अंदर पूरा का पूरा यहाँ पे ओरिएंटेशन चलने वाला था। और हम थे आईटी ब्रांच में से, तो ऊपर आप देख सकते हो कि यहाँ पे जितनी भी फेमस आईटी कंपनी से एप्लीकेशन है, सॉफ्टवेयर है, इसके नाम यहाँ पे, इसका जो ये एक तरह का थर्मोकोल की सीट के ऊपर यहाँ पे उसका लोगो यहाँ पे लिखा था। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो यूट्यूब, हॉटस्टार, हाइक, जोमेटो, सावन। तो ये हमारा आईटी फील्ड था, तो इस तरह से कुछ ओरिएंटेशन हुआ था। इसके बाद हमें जैसे ही एंट्री की तो हमारे पास एक फाइल उन लोगों ने प्रोवाइड कर दी थी। फाइल के अंदर यहाँ पे सबसे पहले एक पीडीएफ थी, मतलब एक ब्रोशर था जिसका प्रिंट आउट निकाला हुआ था, जिसके अंदर पूरी की पूरी LD college of engineering की डिटेल्स हमें दे रखी थी। यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो कि information brochure for the year 2018 and 19। उसके बाद हमें यहाँ पे एक वॉक्स पॉपुली क्लब की तरफ से यहाँ पे मैगजीन दे रखी थी। और उसके बाद यहाँ पे हमारा फाइल के अंदर एक टाइम टेबल ऑलरेडी हमें प्रोवाइड किया था कि हमारा आने वाला दो वीक किस तरह से हमारा टाइम टेबल रहेगा। वो हमें फर्स्ट जैसे ही हमने ओरिएंटेशन में एंट्री ली थी तो उसी के साथ हमें यहाँ पे ये फाइल पकड़ा दी थी और उसके साथ हमारा रोल नंबर भी उन लोगों ने यहाँ पे बता दिया था कि आने वाले फर्स्ट सेमेस्टर के लिए आपका रोल नंबर क्या रहेगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा डेकोरेशन किया था। डेकोरेशन इस तरह की, डेकोरेशन का कुछ इस तरह का थीम था, IT plus IT is equal to IT, यानी कि इंडियन टैलेंट, इसका इसका शॉर्ट फॉर्म क्या होता है आईटी। उसके बाद क्या है आईटी का दूसरा शॉर्ट फॉर्म इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, यानी कि हमारी ब्रांच। और उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है इंडिया टुमारो, यानी कि आने वाला अपकमिंग इंडिया, यानी कि इंडिया का जो टैलेंट है प्लस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिलके आने वाले इंडिया को बनाने वाले हैं। तो इस तरह का कुछ हमारा थीम था। ये जो Orientation Program होता है ये आपके सीनियर्स कंडक्ट करते हैं, तो उन लोगों ने इस तरह का यहाँ पे डिजाइन क्रिएट किया था IT plus IT is equal to IT. उसके बाद हमें फर्स्ट दिन पे ही यहाँ पे हमें टाइम टेबल पकड़ा दिया था कि आने वाले दो वीक के लिए आपका इंडक्शन प्रोग्राम का टाइम टेबल किस तरह से रहने वाला था, तो जिसके अंदर सारी की सारी डिटेल्स थी। अब आपको मेरा टाइम टेबल देखना है तो उसके ऊपर मैंने एक ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना के रखी है, तो वो आप टाइम टेबल चेक कर सकते हो कि मेरे टाइम पे 2018 में क्या क्या हमें टाइम टेबल के अंदर प्रोवाइड किया था। जैसे ही हमारा इंडक्शन प्रोग्राम मतलब Orientation Program में दो तीन घंटा बीत गया, उसके बाद एक छोटा सा ब्रेक दिया था और उस ब्रेक के दौरान हमें समोसा और फ्रूटी हमें दी गई थी। ये अच्छी बात है, मतलब कॉलेज में जब मुझे पता चला कि कल मुझे एक स्टूडेंट्स ने बताया कि सर हमारे में तो सिर्फ चाय और बिस्कुट दिए थे, तो आई वॉज रियली शॉक कि इतना कम बजट कैसे हो गया एलडी का। बट कोई बात नहीं, ये एक मेमोरीज होती है। तो उसके बाद हमें आ, आ, मतलब समोसा और फ्रूटी दी गई थी और उसके बाद हमें जैसे ही Orientation Program अराउंड चार पाँच घंटे चला और उसके बाद जैसे ही खत्म हुआ, हम सब स्टूडेंट्स को लेके गए थे कैंपस टूर के अंदर। कैंपस टूर में हमें सबसे पहले तो हमारी एनेक्सी बिल्डिंग दिखाई गई थी, क्योंकि ये एनेक्सी बिल्डिंग के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, आपका फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर। इनफैक्ट आपका पूरा एक साल है वो एनेक्सी बिल्डिंग में ही जाने वाला है, क्योंकि एनेक्सी बिल्डिंग में जनरल इंजीनियरिंग के सारे के सारे यहाँ पे स्टडी के सब्जेक्ट की पढ़ाई होती है, तो इसीलिए यहाँ पे आपका फर्स्ट साल बीतने वाला है। और ये आप देख सकते हैं एनेक्सी बिल्डिंग का एंट्री गेट है, यानी कि ये फर्स्ट एंट्री गेट है और यहाँ पे एक साइड में भी एंट्री गेट है। मतलब जनरली आपको यहाँ पे इस वाले साइड के जो एंट्री गेट है यहाँ से ही एंट्री लेनी होगी, मेन गेट ऑलवेज बंद ही रहता है, ठीक है। एनेक्सी बिल्डिंग कुछ ground floor plus three floor की बिल्डिंग है, जहाँ का आपका फर्स्ट और सेकंड फ्लोर जो होगा उसके अंदर ही आपकी स्टडी पढ़ाई होने वाली है पूरे फर्स्ट ईयर में, क्योंकि तीसरा फ्लोर है वो पूरा रिजर्व रहता है बायोमेडिकल इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स के लिए। यानी कि बायोमेडिकल का खुद का कोई अपना डिपार्टमेंट नहीं है, पूरा उसका डिपार्टमेंट यहाँ पे एनेक्सी बिल्डिंग में ही स्थित है, ठीक है। उसके बाद हमें ले गए थे एलडी की टूर पे, और जहाँ पे मैंने सबसे पहले ये देखा था, पहले तो मुझे पता ही नहीं था कि ये क्या है, मुझे लगा होगा कोई, बट इसके बाद पता चला कि ये एक चिमनी है। एलडी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग जब 1948 में एस्टेब्लिश हुई थी ना, तब यहाँ पे बॉयलर्स और यहाँ पे फैक्ट्रीज थी, और ये फैक्ट्रीज का मशीन आज भी यहाँ पे अंदर आपको देखने को मिलेगा। जब भी आप बेसिक मैकेनिकल इंजीनियरिंग की लैब में जाओगे तब आप यहाँ पे ये चिमनी देख सकते हो, और यहाँ पे काफ़ी पुराने टाइम के बॉयलर रखे गए थे, काफ़ी ओल्ड एज के बॉयलर, और ये यहाँ पे पूरी वो फैक्ट्री और वर्कशॉप है कि जो आपको डेफिनेटली दिखाने वाले हैं। तो ये है एलडी कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग की फेमस आइकॉन, और ये है चिमनी की जो 1948 से ऐसे ही थी। उस टाइम पे ये चिमनी वर्किंग कंडीशन में थी, बट आज ये चिमनी बंद हो चुकी है। उसके बाद मैं यहाँ पे कुछ मतलब रिसर्च कर रहा था, तो मुझे ये सारे डॉक्यूमेंट्स सबमिट करने को बोला था। तो ये आपको जहाँ पे भी ऐसा मिले आपको डेफिनेटली यहाँ पे इस तरह का फोटो खींच लेना है, ताकि ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप इजीली यहाँ पे जो भी जब भी डेडलाइन होती है वहाँ पे आप सबमिट करवा सको, ठीक है। उसके बाद मैं चला गया था समरस हॉस्टल की विजिट पे, तो बट आप सबको भी पता है कि समरस हॉस्टल में कहाँ किसी को अंदर एंट्री लेने देते हैं। तो यहाँ पे मैंने बाहर जो सिक्योरिटी कैबिन थी वहाँ पे से वहाँ पे ही ये समरस समरस हॉस्टल का एक फोटो क्लिक किया था। बट दोस्तों मैं बता दूं कि समरस में मैं कुछ रहा नहीं था, बट ये बहुत ही अच्छे फ्लैट्स बाहर से दिखाई देते हैं। मतलब आपको ऐसा दूर से तो पता ही नहीं चलता कि ये हॉस्टल है, बहुत ही इसका अच्छे से कंस्ट्रक्शन किया गया है। बट समरस में काफ़ी लंबी प्रोसेस होती है, वो सब कुछ आपको फील करना होता है। और अगर यहाँ पे बॉयज़ के लिए काफ़ी मेरिट मतलब तगड़ा रहता है, अगर आपके अच्छे मार्क होते हो तभी आपको समरस में एडमिशन मिलता है। उसके बाद मैं चला गया था उसके डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने के लिए, तो वहाँ पे बाहर ही नोटिस बोर्ड लगा था कि जिसके अंदर क्या कुछ आपको सबमिट करना था, जिसके अंदर सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दी थी। तो अगर आप भी समरस में एडमिशन लेना चाहते हो तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हो नोटिस बोर्ड के अंदर। और इसके बाद लास्ट में मैं कुछ साबरमती की फोटोज क्लिक कर रहा था, तो आप देख सकते हो कि it's a beautiful Sabarmati river. मैंने कुछ यहाँ पे फोटोग्राफी की फोटोग्राफी भी की थी। So that's it for today's video. मैंने यहाँ पे काफ़ी कुछ मेमोरीज शेयर की है, जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट स्टार्टिंग से लेके मैं जब घर पे घर तक गया था, तो ये सारी की सारी मेमोरीज आपको शेयर की है। Alright, so thank you very much दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. और आप भी ये सारे फोटोज बहुत ही संभाल के कहीं गूगल ड्राइव में अपलोड कर देना, ताकि ये जब भी आप 10-12 साल बाद देखो तब आपको बहुत ही एक एंथुजियाज्म फील होगा। Alright, thank you very much, bye bye.